Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम लोग बात करेंगे होम मैनेजमेंट के पार्ट से time, energy and money management के बारे में, यानी कि समय, ऊर्जा एवं धन का व्यवस्थापन कैसे किया जाता है इसके बारे में। इससे पहले हमने पढ़ा था बजट, जिसमें हमने पढ़ा था बेसिकली समसीमांत उपयोगिता नियम, और हमने एंजल्स लॉ पढ़ा था। एंजल्स लॉ में वीडियो अपलोड की है मैंने, जिसमें एक मिस्टेक हुई है, जिसके लिए मैं अपोलोजाइज करती हूँ और आपको यहाँ करेक्ट करती हूँ कि जो एंजल्स का लॉ है वो नाइनटीन सेवन, सॉरी, 1875 में नहीं बल्कि 1857 में आया था। आपको ये करेक्ट करना है, प्लीज़ इसे करेक्ट कर लीजिएगा। उसका वो लॉ 1857 में आया था। ये मेरी मिस्टेक है कि मैंने सेवन को पहले और फाइव को बाद में लिख दिया, तो 1875 मैंने वहाँ आपको बताया, बल्कि ये लॉ 1857 में आया था। तो आपको ये याद रखना है, एंजल्स लॉ 1857 में आया था। And I apologise for that mistake as well. तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपने टाइम मैनेजमेंट की पार्ट वन वीडियो। सबसे पहले हम देखते हैं कि समय प्रबंधन है क्या, मतलब टाइम मैनेजमेंट होता क्या है। समय सबके पास बराबर होता है, हर इंसान के पास वही ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं और उसी में उनको अपने सारे काम करने होते हैं। हर इंसान अपने आवर्स को, उन ट्वेंटी फाइव आवर्स को डिफरेंट डिफरेंट टाइप से डिवाइड करता है। जिसको वर्किंग ज़्यादा होते हैं वो लोग अपने काम पे ज़्यादा ध्यान देते हैं। जो महिलाएँ होम मेकर और वर्किंग दोनों होती हैं तो वो उस हिसाब से अपने काम को बांटती हैं। और आजकल जब से कोविड का टाइम हुआ है तो लोगों ने वर्क फ्रॉम होम स्टार्ट कर दिया है, तो वहाँ पर अपना टाइम मैनेजमेंट अलग तरीके से है। मतलब वही चौबीस घंटे हैं पर उनको किस तरीके से प्रयोग करना है और किस तरीके से उनको यूज़ में लाना है, उनको मनोरंजन, पढ़ाई और काम, इन सब चीज़ों में किस तरीके से बांटना है, ये हर प्रति व्यक्ति के हिसाब से बदलता रहता है। समय को अगर हम देखें तो बेसिकली तीन भागों में हम बांट सकते हैं, यानी कि जो टाइम है वो हम थ्री पार्ट्स में डिवाइड करके उसको देख सकते हैं। अब आप कहेंगे वो तीन पार्ट करे वो कैसे हो सकते हैं। देखिए, पहले तो हो सकता है हमारा क्लॉक टाइम, यानी कि घड़ी का समय, जो हमारी घड़ी बताती रहती है और जिसके हिसाब से हम काम करते हैं। सेकंड है हमारा साइकोलॉजिकल टाइम, यानी कि हमारा मानसिक समय, और तीसरा है हमारा बायोलॉजिकल टाइम। ये तीन हमारे टाइम है, ये हमारे टाइप ऑफ टाइम हो सकते हैं या समय के प्रकार हो सकते हैं जिनको हम बांट सकते हैं और इनसे रिलेटेड क्वेश्चन हमसे इनडायरेक्ट फॉर्म में पूछे जाते हैं, डायरेक्टली नहीं आते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं अपने क्लॉक टाइम के बारे में। ये सन के और अर्थ के मूवमेंट से रिलेटेड होता है। मतलब जब हमारा अर्थ मूव कर रही है, सनराइज हो रहा है हमारे लिए, हमारे लिए सनसेट हो रहा है, मून जो है वो निकल रहा है, तो इस तरीके से हम उस अपनी जो हमारी वॉच है और हमारे सन का और अर्थ का मूवमेंट है उसको कनेक्ट करते हैं। उसी के हिसाब से हम कहते हैं दिन हो गई, रात हो गई, शाम हो गई, सुबह हो गई। तो इसी तरीके से हम क्लॉक टाइम के अकॉर्डिंग अपनी दिनचर्या को, अपने डेली रूटीन को फॉलो करते हैं। फिर उसके बाद नेक्स्ट हमारा आता है साइकोलॉजिकल टाइम। साइकोलॉजिकल यानी कि वो समय जिसे हम महसूस कर सकते हैं, जो कि हम किसी को डिफाइन नहीं करते हैं। जैसे कि अब कोई समय है, हमारे घर में शादियाँ चल रही हैं, आजकल सीजन शादियों का है तो बहुत खुशी का माहौल है, यहाँ जाना है वो जाना है, तो एक मन में अलग तरीके का उत्साह है। क्यों है? क्योंकि पर्टिकुलर टाइम के लिए है। अगर आपका बर्थडे आता है तो आपके मन में एक उत्साह होता है, आप साइकोलॉजिकली आप हैप्पी होते हो। अगर आपके घर में कुछ मिस हैपनिंग हो जाती है तो आप साइकोलॉजिकली वीक हो जाते हो। तो जब आप खुश होते हो तो वो समय बहुत जल्दी निकल जाता है, और जब आप बहुत परेशान होते हो तो पाँच मिनट भी आपको ऐसे लगता है ओ अभी ग्यारह पाँच ही हुए हैं, अभी बारह पाँच हुए हैं, मतलब आपको एक पाँच एक एक मिनट का हिसाब आप लगाने लगते हो। जब आप के दिमाग में कोई प्रॉब्लम होती है, कोई टेंशन चल रही होती है, तो ये साइकोलॉजिकल टाइम होता है कि अगर आप हैप्पी हो तो आपको पता नहीं चलेगा कि सुबह से शाम कब हुई। आप किसी फंक्शन में हो और आपको पूरा दिन निकल जाएगा। अगर आप किसी प्रॉब्लम में, किसी टेंशन में हो, तब आपको एक एक मिनट भी बहुत भारी लगता है, या फिर आप किसी का इंतजार कर रहे हो तब आपको वो वेटिंग आवर्स बहुत बहुत ज़्यादा मतलब बर्डन लगने लगते हैं, क्योंकि वो हमारा साइकोलॉजिकल टाइम है। समय तब घड़ी ऐसा लगता है घड़ी अभी धीरे चल रही है। फिर उसके बाद थर्ड हमारा आता है बायोलॉजिकल टाइम। बायोलॉजिकल यानी कि जिसके लिए हमारी बॉडी जो है, उसके लिए हमारी बॉडी पैटर्न हमारा सेट हो चुका है, हमारी बॉडी हैबिचुअल हो चुकी है एक पैटर्न के साथ में, वो हमारा बायोलॉजिकल टाइम होता है। जैसे कि सुबह अलार्म आप बेशक ना लगाएँ, लेकिन आप अपने टाइम पर जग जाएँगे, तो ये आपका बायोलॉजिकल टाइम है। आपके भूख के टाइम पर जिस समय आपको लंच करना होता है एक से दो बजे के बीच में, तो आपको ऑटोमेटिकली भूख लगने लगेगी। तो आपकी, आपने नज़रों से देखा तो नहीं क्लॉक टाइम क्या हो रहा है, लेकिन आपकी बॉडी ऑटोमेटिकली रिस्पॉन्स कर रही है, एक पैटर्न पर वो आ चुकी है, इसीलिए आपको इच्छा करने लगती है भूख की। अगर आपको अर्ली मॉर्निंग आप जागेंगे तो आपको वॉशरूम जाना होगा फ्रेश होने के लिए। क्यों? क्योंकि आपकी बॉडी पैटर्न में है और उसको ये नहीं पता है कितने बजे हैं, बट उसका एक टाइम सेट हो चुका है। ये हम अपने बचपन से ये हैबिट सीखते हैं। तो प्रतिदिन जो काम करते हैं शरीर उसका आदी हो जाता है हमारा, और जब उसका आदी हो जाता है तो हमारा वो बायोलॉजिकल टाइम हो जाता है, हमारी बॉडी अपने आप उस काम के लिए रिस्पॉन्ड करने लगती है। इसी इस जैसे कि हमारा खाने का समय, सोने का समय, ये सारी चीज़ें हमारे बायोलॉजिकल टाइम में आती हैं। नेक्स्ट है हमारा टूल्स ऑफ टाइम, यानी कि प्रत्येक व्यक्ति कोई काम करता है तो कुछ इक्विपमेंट्स का, कुछ टूल्स का यूज करता है। जैसे कि आपको चटनी बनानी है तो आप सिलबट्टा लेंगे, आप फिर मिक्सर ग्राइंडर लेंगे, और आप क्या लेंगे, आप उसका सारी सामग्री लेंगे कि हमको क्या क्या डालना है। उसी तरीके से जब हम टाइम को मैनेज करते हैं, एक व्यक्ति टाइम को मैनेज करता है तो उसको काफ़ी टूल्स को यूज़ करता है, जैसे कि कॉस्ट, टाइम कॉस्ट, यानी कि कॉस्ट ऑफ टाइम, कि उसके लिए उस समय के क्या महत्व है। जैसे आप अर्ली मॉर्निंग जगकर आप फटाफट काम करना प्रेफर करते हैं या बैठ के सुकून से चाय पीना पसंद करते हैं, ये आपका टाइम कॉस्ट है। आप उस किस समय को कितना ज़्यादा महत्व दे रहे हैं? सुबह का समय आपके लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण है या फिर दोपहर का या रात का? जो बिजनेसमैन होते हैं, उनकी फैमिली में क्या होता है, अर्ली मॉर्निंग और लेट नाइट का टाइम ज़्यादा प्रेफरेबल होता है, क्योंकि उस टाइम पर उनकी पूरी फैमिली एक साथ होती है। वहीं जब आप एक गवर्नमेंट जॉब में टीचर हैं तो आप अर्ली मॉर्निंग उठकर जल्दी से काम कर कर आप अपनी जॉब पर जाते हैं, तब आपका शाम का टाइम और दोपहर का टाइम आपका ज़्यादा यूज़फुल होता है, क्योंकि आप फिर स्कूल से वापस आ जाते हैं, तो ये आपका टाइम कॉस्ट है। फिर उसके बाद है बैलेंस ऑफ टाइम। फिर आप अपना बैलेंस बिठाते हैं कि हमें काम किस हिसाब से करना है, हमें अपने परिवार को टाइम कैसे देना है, हमें अपनी आय के साधनों को समय कैसे देना है, हमें अपने मनोरंजन के लिए समय कैसे निकालना है। तो फिर आप बैलेंस ऑफ टाइम करते हैं। तो सेकंड टूल होता है हमारा बैलेंस ऑफ टाइम। थर्ड हमारा होता है पीक लोड। हर व्यक्ति के पूरे दिन में एक समय ऐसा आता है कि जब वो बहुत ज़्यादा थक जाता है, क्योंकि आपने अर्ली मॉर्निंग काम शुरू किया किया किया, फिर आपकी बॉडी में एनर्जी डाउन होने लगती है। आफ्टर लंच आपको ऐसा फील होता है कि I need a break, I need some rest, तो वो होता होता है आपका पीक लोड। इसको भी कैसे मैनेज करना ये भी व्यक्ति व्यक्ति पर निर्भर करता है। फिर उसके बाद आता है रेस्ट पीरियड। पीक लोड के बाद आपको चाहिए रेस्ट, तो वो हो जाता है आपका रेस्ट पीरियड। ये हमारे टाइम के टाइम मैनेजमेंट के टूल्स हैं। उसके बाद हमारा आता है वर्क कर्व। वर्क कर्व होता है कि आपने जो पूरे दिन काम किया वो वर्क कर्व किस तरीके से काम किया, क्या उसमें टाइम आपके रेस्ट पीरियड था, पीक लोड क्या था आपका, आपने अपना टाइम को बैलेंस कैसे किया, आपने अपनी किस टाइम कॉस्ट को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी, ये आपके वर्क कर्व में आता है, जो कि हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे वर्क कर्व के बारे में, जिसमें हम प्लेट्यू स्टेज वगैरह इन सब चीज़ों को समझेंगे। इससे क्वेश्चन आते हैं और काफ़ी अच्छा टॉपिक है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे वर्क कर्व के बारे में। अभी हमने यही वीडियो स्टॉप करते हैं। अगर आपको कोई भी चीज़ समझ में ना आई हो तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। एंड अगेन जो एंजल्स लॉ है उसका सही आंसर है 1857, तो आप उसको प्लीज़ करेक्ट कर लीजिए, make correct that answer as well. तो चलिए वीडियो यहीं एंड करते हैं। Thank you for watching my video and have a good day. Bye bye.